श्राष्टिकाल नमस्क्यों जी आनु बच्चे स्वागते तोड़े एक बार फेल मेनी चैनल पंजाबी नर्नीग विद मुईता विद्वी लड़ी विच उसे अगला पार्ट कर जा रहे हैं वह है ग्यारवी क्लास दी कहानी है अन्नी मादा पुत जो की लिखी हुई है राम पुक्षी बाबा कुछ भी कह सकते और कुछ और बच्चे हैं जो कि इस गहानी दीक पातरों सारी विच्चा कहानी के सिर्जनावी ना दा भी रोल है तो कहानी से जढ़ा प्रिवार मुख विशे विच विच्च नो तुस्स ये वी कह सबैं और बच्च दा अपनी माल तो जो द उसी कहानी पढ़ोगे तो अनों अपने पर समझ आ जाएगी किस तरह व्यार है कहानी दा जड़ा मुख पादर दीपा है वो अपने माता पिता देनाल करच रह रहा है उनना दे कारदी हालत जड़ी की बहुत आर्थी कारद बहुत खराब है कारदी के तो इससे पेसी किसे बाहर बहुत खराब है तो कहानी को इस तरह स्टाट ने कि की बच्चियान गाल खे़ खेड खेड रहा है जस विच की खेड दे खेड दे उसका पेर किसे लाइन ती आ जानी झीना गजांत है इक बांडरी के आता है जिसकर करने लिए उसनों बाव सारे बचे चड़ान देहन कि दिखदानी तेनों अन्नी मादे पुता है। यानि कि दिपे नों दीपे दी मादे जड़िया अख्खा ने बहुत ही नजर रड़ी की कम जोर हो चुकी है, यानि कि असी परसेंट उस दी मादे नहीं आदा। इस करके उसनों आन्झ कोआन यहार को इसनों चलॉंदा है कि अन्नी मा दा जड़ा की उपोत है। बच्चेया ना गेम खीड रहा है बच्चेयों क्या देहान कि तनों दिखधानी अन्नी मा दा पुत्ता दीप ने गल बड़ी बुरी लग दे दीपा विचे खेड शड़ के जड़ा की ओका अंदर अपनी मा दे को कार अंदर आए तो देखता है कि उसी जड़ी मा है अपनी पैर उत्ते माद पैर ते कोई साथ लगी तो उसके कपड़े दा टुकड़ा जड़ा की लीव जड़ी है बन रही है तो अपनी मानों पुछता है कि की ओ आया ते मां केल दी है कि मेरा पीडी ना पैर अडिया सी ते में डेख गी हां क्योंकि में चंगी तरह दिखदा नहीं है दीपा जब बारों भी गल सुनके आया बच्च्चा देमों के अन्नी माद पोत फिरकार आ कि अपनी मा पुछता है तरह में ना क ruh दौ हुगा है ज़्यदा दब को ड़े ग्तातोऊ है दिखी मोई जि मोटी ना पांट सब्छा देह है कि अन्नी मा पुछता है दिपा नो एक रारों झाल आप مोगे ब 실नानी हो पुछता आतल्य अन्नी माह पूता दिपा है कि मानों सुन प्णी ह सिद्धियों के बेदें है इस गलदा उसी मानुं बड़ा बुरा लगदा है प्योग्वदे मौसं दी है क्योंकि अन्दा है कि अन्य मादे पुट्धा क्योंकि दीपे दी इंदी कि अख्वाँ भाद दर्दूंदी सिर्द्धिया पुडपडियां इस्ता हुंदा है जो ह्लावत षड से एक दिन अखां विघ तकलीप हो लिए उसने कारी तोटके छूने को सूने-सने तोटके किसने कार्डबीजी रसॉंट अठे अफीन जड़ी सिंप अखां विछ पाली महात हुझ आर्गेदी अंखां व्च्षांग वेठी एक जटी है मुँआई कि रसौन ते अफीम पांदयाल अखांच जड़ा की होर बिमारी बद चुकी है असल विच दीपेदी मानु प्रेडी बिमारी से अखांदी काला मोतिया सी जिसकर नो अखांदी लागपक 80% वेखांदी जड़ी शमता सी ओ लड़ी की खतम उचंदी उसनों नजर नहीं आंदा वेख जड़ी से लगального तुक्छा उचंदी नजर रेखांदा है काला मोति मेरा आखांदी खेट जड़्य। पुरा लगी है तो सारे दोस्त वी जड़े पाली न उसनों कहने हान की तेनु अन्नी मादे पुत्ता तेनु दिखदानी मिट्टी थोड़ी चाड़ के रोटी खाला है अगर कोई खेड़ खेड़ रहा है ता उसनों कहते हैं अन्नी मादे पुत्त तो यह सरी है गल्ला सुनके बार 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 इकोई कटाप्ष बार इकोई व्यांग बार इकोई गाल सुनके दीपे दा देल जड़ा है कि बहुत पसीच जानदा है चौन्दा है कि अपने मालि मंता भी जाग रही है कि माहाँ वाशत कुछ पुछ करना पर नाली की नालहाई ओ।्टे इस religs का ड कोई थी जऱ्ो इसलिक मां पधुइः पियार वी और दो यह स्याय पुत्त बार बार इकोई मोर्त हैं उस तो वो मुक्ति पॉना चौंदा है इस वास्ते वो चौंदा कि किसे तरह भी माधी अख़ा ठीक हो जाना इस वरी मी चंगा पहन दा है सौन दे मी ने जडी सावन दे मंडी चंगी पर निसे उते मेला लगना हुंदा है वी ने आोट वानुवी के चंगा थे पयंडे हैनके क्ँछ पैसे कमाये हम लिएके ती व अपने दोस्ता शाने कना मेला लगना चले जाना थे बोहत सारे उत्यार है जोट ऑपनी दिखता है लेकिन आपने महाँस तो कुछ भी नहीं लेंदा पुछ नहीं करता है सर्वा वेचे होले मिल वहां सर्मा विच रहा हैं 1 जड़ा सर्मा वेच्छ स्वरमा मिला है मिला और स्वर्मों विच देंगोली फ्रीक दों उसनो सवा मिना बंटी रख्या हो पर आग भी चित पाक उसनों सोद के त्यार किता है और उनाली सन्यासी दासदा है कि जड़ा भी इसनों तेन वार पाएगा सुर्मे नू उसना चिट्टा मोतिया ते जड़ा साथ दंग यानिकी साथ वार पाएगा उसना काला मोतिया ठीक हो जाएगा दीपा सुनके गाल बड कीमत की ली है और उसनी कीमत 8 मैं दाज है शर्मे में डली आधीशा शसी की खरीद के बड़ा खुश्च्छ चारा करांज है ते का रहाएगा कि अपने पिता न क्यें पार पाएगा साथ मैंको पने आज अखिए न फीक हो जाएगा तेरा काला मोतिया भी ठीक हो जागा लेक तेन आए कि जड़ी बीक उपर से नजरों दी माधी नजर ठीक है दिख रहा है वह उसनों दिखनों के ते बंद ना हो जाए सो यह सी कहाणी अन्नी माधा पोत जो की बच्चे दा अपने माली प्यार भी है नाल गरीबीली हालत करन लोग का जड़ लोग डड़े इलाज भी नहीं करा सकते और इस कहाणी विच पेश कीती गई है बहुत ही वदिया कहाणी है उमीद कर रहे है तो अनुसारी कहाणी चंग करन गर्ड़